नमस्कार आप देख रहे हैं स्रमिक मंद और मैं हूँ आपके साथ आलोक शर्मा मौसम साप होने के साधी केदारधाम यात्रा ने भी एक बार फिर से रफ्तार पकड़ ली है जी हाँ आपको बता दे की पीछले दिनों बरसाद कम होने के बाद से रोजाना चार से पास हजार यात्री ही बाबा केदार के दर्सन के लिए वहाँ पहुँच रहे थे वह अब पिछले दो दिनों से लगातार हजारों की संक्या में यात्री प्रती दीब केदारधाम पहुँच रहे हैं प्राप्त आधिकारिक सुचना के अनुचार कल साम तक दर्सन करने वाले स्रधालों की संक्या करे 12 लाग तक पहुँच गई जबकि अब मानसुन भी समाप्ती की ओर ही है और यही कारण है कि पीछले एक सब्ता से मौसम साफ होने के साथ ही स्री केदारनाथ धाम यात्रा ने भी तेज गती पकड़ ली है पीछले कुछ वर्सों में बावा केदारनाथ के दर्सन करने वाले स्रधालों की संक्या में लगातार इजाफा हो रहा है वही सासन प्रसासन की मुस्तेदी के साथ साथ यात्रा के दरान सरकार की चुस्त गुरुस्त विवस्ता का परिणाम है इस बार के चार धाम यात्रा में अधिक संक्या में स्रधालों का पहुँचना और सरधालों की संख्या में बढ़ोतरी का स्रे सुबे के मुखिया पुषकर सिंग धावी को जाता है नमस्कार मैं हूँ आलोक सर्मा अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक वशेर जरूर करें और हाँ इसे सब्सक्राइब वर फोलो करना न भोलें तो आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहे शरमिक मंत्र